हम ज़्यादातर किसी त्यौहार पर या किसी मेहमान के आने पर पूड़ियाँ बनाते हैं और हम चाहते हैं कि पूड़ियाँ हमारी बहुत देर तक फूली फूली रहें, क्रिस्पी रहें और soft रहें और इसके साथ ही ये ज़्यादा ऑयल फ्री भी रहें। तो इस तरह की पूड़ियाँ बनाने के लिए कुछ ट्रिक्स होते हैं जिससे हमारी पूड़ियाँ ज़्यादा देर तक फूली फूली, क्रिस्पी और soft रहती हैं। तो आज हम आपके साथ पूड़ी की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। साथ ही हम इसमें आपको टिप्स और ट्रिक्स भी बताएँगे जिससे आपकी पूड़ी ज़्यादा देर तक फूली फूली, क्रिस्पी और soft रहेंगी। तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें। तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में एक कप गेहूँ का आटा लेंगे। ये वेट में लगभग 200 ग्राम है। साथ ही हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप सूजी। वेट में ये कम से कम 50 ग्राम है। सूजी डालने से पूड़ियाँ हमारी देर तक क्रिस्पी रहेंगी, साथ ही इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप यानी 50 ग्राम मैदा। मैदा डालने से पूड़ियाँ हमारी soft रहेंगी। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच चीनी। चीनी डालने से पूड़ियों का कलर बहुत ही अच्छा आता है, साथ ही इसमें एक स्वीटनेस सी बनी रहती है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच नमक। नमक डालना ऑप्शनल है। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि आटा गूंथने के बाद चीनी और नमक की मात्रा सभी जगह बराबर रहे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक टाइट आटा लगाकर तैयार करेंगे। ध्यान रखिएगा, पूड़ी का हमें एकदम टाइट यानी सख्त आटा लगाकर तैयार करना है, तभी पूड़ियाँ हमारी एकदम फूली फूली और soft बनेंगी। अगर आप पूड़ियों का soft आटा लगाकर तैयार करेंगे तो ये अच्छे से फूलेंगी नहीं। अब हम आटे को अच्छे से मसल मसल कर चिकना कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, पूड़ी का आटा लगाते समय हमें बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है। तो मेरा तो आटा चिकना हो गया है। अब हम इसको 20 मिनट के लिए ढककर रख देंगे जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। और अब हम इतनी बड़ी एक लोई लेंगे और उसको बेलन की सहायता से बेलेंगे। आप इसमें ज़रूरत के अनुसार थोड़ा सा ऑयल लगा लें जिससे ये अच्छे से बेल जाएगी। आप चाहें तो पूड़ियों को सूखा आटा लगाकर भी बेल सकते हैं, लेकिन अगर हम पूड़ी को ऑयल लगाकर बेलेंगे तो जब हम पूड़ी को फ्राई करेंगे तो फ्राई होने के बाद जो ऑयल बच जाता है वो हमारा ऑयल गंदा नहीं होगा। या हम कह सकते हैं कि जब हम पूड़ियों को तलेंगे तो तलने के बाद जो हमारा कढ़ाई में ऑयल बच जाता है वो गंदा नहीं दिखेगा। तो मैं इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इनको अच्छे से बेल लूँगी। तो ये देखिए, मैंने पूड़ी को बेल लिया है। अब हम पूड़ी को सेक लेंगे। इसके लिए कढ़ाई में ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। पूड़ी को सेकने के लिए ऑयल हमारा थोड़ा सा तेज़ ही गर्म होना चाहिए, तभी पूड़ी हमारी अच्छे से फूलेगी। तो ऑयल हमारा एकदम तेज़ गर्म है। अब हम इसमें पूड़ी को डालेंगे और पूड़ी जैसे ही ऊपर आने वाली हो हम हाथा की सहायता से इसको प्रेस करते हुए नीचे की ओर दबाएंगे, जिससे पूड़ी हमारी अच्छे से फूलने लगेगी। तो ये देखिए, पूड़ी हमारी बैलून की तरह फूल गई है। और हाँ, एक बात का ध्यान रखिएगा, पूड़ी को हमें इकट्ठा बेल कर नहीं डालना है। आप एक बार में तीन से चार पूड़ियाँ बेल कर तैयार कर लें और फिर उनको सेक लें।
और सेम प्रोसेस से हम पूड़ियों को सेकते जाएंगे। जैसे ही पूड़ी हमारी ऊपर आने वाली हो उसको हम हथा से नीचे की ओर दबाते हुए प्रेस करेंगे, जिससे पूड़ी के अंदर हवा फिल हो जाएगी और पूड़ी हमारी गुब्बारे की तरह फूल जाएगी। अब इसको पलट लेंगे ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक जाए। इस तरीके से हम फूली फूली पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी पूड़ियों का कलर कितना अच्छा आया और ये देखने में कितनी क्रिस्पी और फूली फूली लग रही हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।